हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK Jobs Gyan में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IOCL Indian Oil Corporation Limited के द्वारा नई वैकेंसीज निकाली गई है। तो दोस्तों ये आपकी वैकेंसी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल अप्रेंटिस के लिए ईस्टर्न रीजन वालों के लिए निकाली गई है। तो दोस्तों बात करें इसकी पोस्टों की, तो दोस्तों इसमें टोटल आपको 505 पोस्टें दी गई हैं। तो दोस्तों आगे हम वीडियो में इसकी नोटिफिकेशन पर से इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि आप इसे ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके और आप भी इसे अप्लाई कर सके। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको इसका शॉर्ट में बता देते हैं कि इसमें आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है और इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो क्या क्या हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk JobsGyan को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को भी दबा लें ताकि और जैसे ही इसके बारे में और नई नई वैकेंसीज आती हैं तो आपको उसके बारे में भी पता चल सके। तो दोस्तों इसमें जो आपकी टोटल पोस्टें हैं वो 505 रखी गई हैं। सबसे पहला है ट्रेड अप्रेंटिस का। तो दोस्तों इसमें जनरल की 90 है, ओबीसी की सैंतीस है, ईडब्ल्यूएस की 21 है, एससी की 32 है और एसटी के लिए 18 पोस्टें दी गई हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो इसमें आपका टेंथ पास होना चाहिए और जो इसमें ट्रेड्स दी गई हैं उसमें आपकी आईटीआई होनी चाहिए। तो दोस्तों बात करें इसकी एज लिमिट की, तो इसमें एज लिमिट 18 से 24 वर्ष तक दी गई है, जो कि आपकी काउंट होगी इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक। तो दोस्तों जो एक्स्ट्रा रूल हैं इसके वो आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं इसमें जो टेक्नीशियन अप्रेंटिस है उनकी। तो दोस्तों इसमें जनरल के लिए 115 है, ओबीसी की चौरंजा है, ईडब्ल्यूएस की 24 है, एससी की 44 है, एसटी की 21 है और ज, और इसमें जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके लिए आपको थ्री ईयर का डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेड में, उसमें आपके 50% मार्क्स भी होने चाहिए और जो एससी एसटी हैं उनके 45% मार्क्स होने चाहिए। तो दोस्तों बात करें इसकी एज लिमिट की, तो इसमें भी आपकी एज लिमिट 18 से 24 वर्ष दी गई है और ये काउंट होगी इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक। तो दोस्तों इसके बाद जो आपका नेक्स्ट ट्रेड है वो है आपकी ट्रेड अप्रेंटिस डीओ, जिसमें आपके फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस वालों के लिए है। तो दोस्तों इसमें जनरल की 14 वैकेंसीज दी गई हैं और इसके लिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए प्लस टू पास होनी चाहिए और इसके बाद आपकी जो इसमें एज लिमिट है वो 18 से 24 वर्ष होनी चाहिए और ये जो आपकी एज है ये इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक काउंट की जाएगी और जो इसमें एज के एक्स्ट्रा रूल हैं वो आपको इसकी नोटिफिकेशन में मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसमें आपको आगे बोला गया है कि if you apply for experience post must have certificate in DO operator का आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है ट्रेड अप्रेंटिस का रिटेल एंड सेल्स एसोसिएट में, ये भी आपका फ्रेशर और एक्सपीरियंस वालों के लिए है।
तो दोस्तों इसकी भी आपको टोटल बारह वैकेंसी दी गई है और इसके लिए आपका प्लस टू पास होना अनिवार्य है। एज लिमिट आपकी अठारह से चौबीस दी गई है। तो दोस्तों इसमें आपको लास्ट में अकाउंट ट्रेड अकाउंटेंट की वैकेंसी दी गई है, जिसमें आपको ऑल कैटेगरीज में आपकी इक्कीस वैकेंसीज दी गई हैं और इसके लिए आपको ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए एनी स्ट्रीम में और उसमें आपके जो मार्क्स हैं वो पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए और इसमें भी आपकी एज लिमिट अठारह से चौबीस वर्ष दी गई है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी आपको इंपॉर्टेंट डेट्स क्या की दी गई हैं कि आप इसे कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसकी जो एप्लीकेशन स्टार्ट डेट है वो अट्ठाईस एक दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो चुकी है और इसकी जो लास्ट डेट है वो छब्बीस दो दो हज़ार इक्कीस है। और जो इसके एडमिट कार्ड हैं वो आपके एक मार्च दो हज़ार इक्कीस से डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगे और जो आपकी एग्ज़ाम डेट है वो चौदह मार्च दो हज़ार इक्कीस है। तो दोस्तों बात करें इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो इसमें किसी भी कैटेगरी के लिए, ना ही मेल के लिए और ना ही फीमेल के लिए ये फॉर्म फ्री है, इसमें आपका कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। तो दोस्तों अब हम आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर चलते हैं और वहां से आपको बताते हैं कि इसे आपने अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें आपको स्टेट वाइज और आपकी कौन-कौन से ट्रेड्स इसमें आपको बताए गए हैं और कितनी टोटल सीटें हैं उसका आपको चार्ट दिया गया है। तो दोस्तों जैसे इसमें आपकी वेस्ट बंगाल है तो यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिस की फीटर, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक मैकेनिस्ट की दी गई है। उसके बाद जो आपके टेक्निकल अप्रेंटिस हैं उनके लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, सिविल की है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की है। इसके बाद आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स की है। तो दोस्तों इसके बाद जो आपके ट्रेड अप्रेंटिस हैं उनके लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की है, रिटेल सेल्स एसोसिएट की है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की है और रिटेल सेल्स एसोसिएट की है। तो दोस्तों इसमें आगे आपको इसमें आपको कितनी कितनी वैकेंसी है उसका भी चार्ट दिया गया है। तो दोस्तों ऐसे ही आप जैसे बिहार हैं तो यहाँ पर भी आपको ट्रेड और टेक्निकल और ट्रेड अप्रेंटिस में कितनी वैकेंसीज हैं और कौन-कौन से ट्रेड्स हैं वो आपको दिए गए हैं। तो दोस्तों इसको आप स्टेट वाइज यहाँ से चेक कर सकते हैं कि किस में कौन सी वैकेंसीज दी गई हैं। तो दोस्तों इसके बाद जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको एक टेंथ नंबर पे दिया गया है। तो दोस्तों जो इसमें ट्रेड अप्रेंटिस वाले हैं उनको सबसे पहले इनके आर डी ए टी पोर्टल पर इसका रजिस्ट्रेशन करना होगा, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका लिंक यहाँ पर दिया गया है, जैसे ही आप इसकी नोटिफिकेशन डाउनलोड करोगे तो यहाँ पर ये लिंक दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास जो है इसका पोर्टल ओपन हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर इसके लिए यह इसका पोर्टल है, तो यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर कर इसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट करोगे। उसके बाद आपका फॉर्म जो है वो अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद जो आपके टेक्नीशियन अप्रेंटिस है उनके लिए भी आपको यहाँ पर पोर्टल दिया गया है जो कि बी ओ पी टी पोर्टल है, उसका लिंक भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाया गया है। तो दोस्तों इसके ऊपर क्लिक कर कर आप यहाँ से इसकी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो इसका जो ऑनलाइन पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा, जो कि N A T नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के तहत है। तो दोस्तों इसमें भी आपने अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है और उसी के बाद जो है आप अपने फॉर्म को अप्लाई करोगे। तो दोस्तों ये रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो इनकी ऑफिशियल साइट है वहाँ पर भी आपको इसे अप्लाई करना पड़ेगा। तो दोस्तों वो भी हम आपको बता देते हैं कि वो आपने कहाँ से अप्लाई करना है। तो दोस्तों ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई हैं कि कब से कब तक आप इसे अप्लाई कर सकते हो और आपका रिटन टेस्ट कब है। तो दोस्तों जो आपका इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसका भी जो आपकी लिस्ट आएगी वो भी आपको यहाँ पर दे दी जाएगी। तो दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, जहाँ से आप इसमें अपनी डिटेल भरने के बाद यहाँ से आप इसे अप्लाई कर पाओगे। तो दोस्तों अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।